हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने लैपटॉप या फिर computer se virus को कैसे डिलीट कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपका लैपटॉप या फिर कंप्यूटर बहुत स्लो चलने लगता है। तो कैसे डिलीट करें यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, वीडियो ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले आपको अपने लैपटॉप से कीबोर्ड से विंडो बटन को और आर बटन को एक साथ दबाना है। तो इस तरीके से आपको रन का बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको एंटर करना है P R E F E T C H यानी प्रीफेच, लिख के ओके कर दे। इस तरीके से आपको बहुत सारी फाइल्स ओपन हो जाएगी। तो ये फाइल्स आपके कुछ काम की नहीं होती है, बेवजह की ये फाइल्स होती हैं। तो इसे आप कीबोर्ड से कंट्रोल और ए दबाएं तो एक साथ सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आप माउस से राइट क्लिक करें और शो मोर के ऑप्शन पे आएँ और डिलीट कर दें। तो यहाँ पर आपकी फाइल्स डिलीट हो जाएंगी। ये सब काम का नहीं होता है, जो डिलीट नहीं हो रहा है उसे रहने दीजिए, स्किप कर दीजिए, क्योंकि कुछ ये बैकग्राउंड में चलते रहती हैं तो वो डिलीट नहीं होती हैं, तो उन्हें वैसा ही छोड़ दीजिए। इसके बाद कट कर दीजिए। अब वापस से आप विंडो प्लस आर बटन को दबाएं। अब आपको यहाँ पर लिखना है टी ई एम पी यानी टेम्प और ओके कर दें। इसके बाद यहाँ पर किसी पे भी एक पर सेलेक्ट करें, वापस से कंट्रोल ए दबाएं और डिलीट कर दें। ठीक है, जितना डिलीट हो जाता है डिलीट हो जाता है, बाकी का छोड़ दें और बैक आ जाएं। वापस से अब आपको विंडो are दबाना है और यहाँ पर क्या लिखना है, अपने कीबोर्ड से शिफ्ट प्लस फाइव नंबर दबाएंगे तो इस तरीके का सिंबल आ जाएगा परसेंटेज का। अब आपको लिखना है टेम्प और वापस से शिफ्ट प्लस फाइव दबाएं तो इस तरीके का साइन आ जाएगा। ओके कर दें तो आपको ये फोल्डर आ जाएंगे। इस पे एक पर क्लिक करें, कंट्रोल ए करें और वापस से इसे आप डिलीट कर दें और कंटिन्यू कर दें। इस तरीके से आपका सारा लैपटॉप का वायरस डिलीट हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।